नमस्कार, स्वागत है आपका Jantantra Tv पर। हम फिर से मुद्दा लेकर हाजिर हैं। मैं हूं आपके साथ दीपाली। देश में चुनावी सरगर्मियां अपने चरम पर है और मौसम की बढ़ती गर्मी के साथ ही राजनीतिक गलियारों में भी माहौल काफी गर्म हो गया है। एक तरफ कांग्रेस की न्याय योजना को बीजेपी आलोचना झेलनी पड़ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ आरबीआई के गवर्नर रह चुके Raghuram Rajan को राहुल गांधी की स्कीम में अवसर नजर आ रहा है। उनके मुताबिक कांग्रेस की न्याय स्कीम से देश में क्रांतिकारी बदलाव आ सकते हैं और जमीनी स्तर पर तरक्की भी हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ बात करेंगे भारत की, जो एक महाशक्ति के रूप में उभर कर सामने आया है। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे Raghuram Rajan की। आपको बताएं Raghuram Rajan ने क्या कुछ कहा है जिसको लेकर ये पूरी हलचल मच गई है। सही तरीके से लागू किया जाए तो ये स्कीम अच्छी है, योजना से जमीनी स्तर पर तरक्की हो सकती है। तो भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर Raghuram Rajan ने कांग्रेस की इस प्रस्तावित योजना का समर्थन किया है। Raghuram Rajan ने माना है कि कांग्रेस की न्यूनतम आय गारंटी की प्रस्तावित योजना सैद्धांतिक रूप से अच्छी है और ये कारगर भी हो सकती है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि देश की मौजूदा वित्तीय हालत को देखते हुए इतना खर्च संभव नहीं लगता। Raghuram Rajan ने कहा कि सही तरीके से अगर इसे लागू किया जाए तो मिनिमम गारंटी स्कीम से क्रांतिकारी बदलाव आ सकते हैं। योजना से जमीनी स्तर पर तरक्की भी हो सकती है। इससे लोग अपने वित्तीय निर्णय खुद ले सकेंगे। इसके अलावा प्रभावी तरीके से अगर इसे लागू किया जाए तो ये योजना चीजों को बदल सकती है। हालांकि Raghuram Rajan ने इस योजना के लागू होने पर संदेह भी जताया है। देश की मौजूदा अर्थव्यवस्था पर Raghuram Rajan ने चिंता जताते हुए कहा है कि न्याय योजना के तहत सालाना करीब तीन करोड़ छह लाख रुपए का खर्च हो सकता है। सोशल स्कीम्स पर मोदी सरकार के दो हज़ार उन्नीस बीस के तय बजट में तीन लाख और यहां पर चौंतीस हजार रुपए तीन करोड़ चौंतीस लाख रुपए से भी ज्यादा है। कांग्रेस सत्ता में आई तो सरकार को सामाजिक योजनाओं के लिए छह दशमलव नौ चार लाख करोड़ रुपए की सब्सिडी देनी होगी। तो इसको स्कीम को लागू करने में दिक्कत हो सकती है। इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें खर्चा बढ़ सकता है, जो मौजूदा स्थिति है। ये बात कही है Raghuram Rajan ने। तो देश की सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस ने यूनिवर्सल बेसिक इनकम के जरिए आगामी चुनावों में देश की जनता को लुभाने के लिए एक ऐसा दांव चला है जिससे पूरे देश को फायदा होने की बात कही जा रही है। इसके साथ ही इसको कांग्रेस के मास्टर स्ट्रोक के रूप में भी देखा जा रहा है।
इस बार का लोकसभा चुनाव देश में बहुत बड़ा चुनाव माना जा रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में आने से रोकने के लिए कई जगह महागठबंधन बने हैं। तो देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस भी बीजेपी को रोकने के लिए एड़ी से चोटी तक का जोर लगा रही है और इस बात को साबित करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने ट्रंप कार्ड चल दिया है, जिसमें कांग्रेस की सरकार बनने के बाद देश के बीस फीसदी गरीब परिवारों को बहत्तर हजार रुपए सालाना देने का चुनावी वादा किया गया है।
हर जात, हर धर्म, हर भाषा के गरीब परिवारों को बहत्तर हजार रुपए साल के उनके बैंक अकाउंट में सीधा डाल दिया जाएगा। अगर नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों को पैसा दे सकते हैं तो कांग्रेस पार्टी देश के सबसे गरीब लोगों को पैसा दे सकती है।
कांग्रेस की तरफ से न्यूनतम आय गारंटी के तहत दिए जाने वाली रकम का सीधा फायदा देश के पच्चीस करोड़ लोगों को होगा। साथ ही अगर कांग्रेस की सरकार सत्ता में आती है तो मिनिमम इनकम के तहत बारह हजार रुपए प्रति महीने देने का वादा भी किया गया है। राहुल गांधी की अहम बातों पर नजर डालें तो वो ये हैं कि बहत्तर हजार रुपए सालाना दिए जाएंगे। बीस फीसदी गरीब परिवारों को आय गारंटी की बात कही गई है। पांच करोड़ परिवारों को इसका फायदा होगा। साथ ही पच्चीस करोड़ लोगों को इस योजना का लाभ मिलेगा। राहुल गांधी ने जिस न्यूनतम आमदनी गारंटी योजना का जिक्र किया है, इसके तहत कांग्रेस एक निश्चित रकम तय करेगी और फिर एक मानक स्थापित कर इसका वितरण किया जाएगा। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष ने इस दिन को ऐतिहासिक दिन बताते हुए सत्तारूढ़ पार्टी का जिक्र भी किया और उस पर निशाना साधा। बीजेपी की तरफ से बजट में किसानों को दिए जाने वाले छह हजार रुपए की सालाना रकम पर तंज कसते हुए राहुल ने केंद्र सरकार को आड़े हाथों लिया।
भाइयों और बहनों, प्रधानमंत्री आपसे कहते हैं कि उन्होंने किसानों को पैसा दिया, साढ़े तीन रुपए, साढ़े तीन रुपए उन्होंने किसानों को दिए। वहां ताली बजी, ठीक है, सिंपल सी बात है। आपको गुमराह किया जा रहा है। आपको साढ़े तीन रुपए दिए जाते हैं और प्राइवेट हवाई जहाज वालों को लाखों करोड़ रुपए दिए जाते हैं। हम अब आपको न्याय देने जा रहे हैं। नंबर याद रखिए, बीस प्रतिशत सबसे गरीब परिवारों को बहत्तर हजार रुपए साल का।
यूनिवर्सल बेसिक स्कीम के जरिए राजनीतिक दल सत्ता में काबिज होने के लिए इसका इस्तेमाल करते रहे हैं, लेकिन कांग्रेस की तरफ से किए गए वादे के मुताबिक देश की जनता को इसका फायदा होने की बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि इसी तरह की सुविधाएं Brazil, Canada, Denmark, Finland, Germany और आयरलैंड जैसे देशों में पहले ही लागू की जा चुकी है, जिसके सकारात्मक पहलू देखने को मिले हैं। आखिर इस स्कीम की जरूरत क्यों है, बताते हैं आपको। यूनिवर्सल बेसिक इनकम से लोगों के जीवन स्तर में बहुत हद तक बदलाव आ सकता है। इससे असमानता को पाटने में मदद मिलेगी और गरीबी खत्म की जा सकती है। किसानों की आत्महत्या और बेरोजगारी दर को इस योजना के जरिए खत्म किया जा सकता है। भारत इस साल ग्लोबल हंगर इंडेक्स में एक सौ उन्नीस देशों की सूची में एक सौ तीनवें नंबर पर आया था। वहीं मानव विकास सूचकांक यानी एच डी I की एक सौ नवासी देशों की सूची में एक सौ तीसवें नंबर पर है। इसके अलावा स्वास्थ्य सुविधाओं के मामले में भारत एक सौ पंचानवे देशों की सूची में एक सौ पैंतालीसवें स्थान पर है, जो देश के लोगों के औसत जीवन स्तर को बयां करता है। इसलिए भी यू बी आई की जरूरत महसूस की जा रही है। उम्मीद की जा रही है कि अगर इस स्कीम को देश में लागू किया जाता है तो देश का भला हो सकता है, लेकिन उसके लिए कांग्रेस को सत्ता में आना होगा, साथ ही अपने किए वादे को भी पूरा करना होगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने भी सत्ता में आने के लिए लोहे के चने चबाए हैं और आगामी चुनावों में कांग्रेस को रोकने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो सकती है। देखना होगा दशकों तक देश पर राज कर चुकी कांग्रेस इस बार वापसी करने के लिए और क्या करती है। जुबैर खान के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Jantantra Tv.
तो चलिए इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं यहाँ पर प्रवक्ता, यहाँ पर कांग्रेस की प्रवक्ता है रफत फातिमा, बहुत स्वागत है आपका। इसके अलावा कर्नल दयाशंकर दुबे हैं जो बीजेपी के प्रवक्ता हैं। सबसे पहले कांग्रेस का ही रुख करती हूँ। यहाँ पर रफत फातिमा जी, जिस तरीके से लगातार यहाँ पर अब कांग्रेस पर सवाल ये उठाया जा रहा है और ये आज फिर से ये विषय फिर से चालू हो गया है क्योंकि लगातार इस पर प्रतिक्रिया आ रही है। Raghuram Rajan ने इसकी तारीफ तो की है कि इसे लागू किया जा सकता है, लेकिन सवाल बार बार यही उठ रहा है कि कैसे आप क्या इसी मुद्दे को लेकर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, क्योंकि अगर मनरेगा की बात करें उसको लेकर आपकी सरकार आई थी और इसी के तहत ये भी एक योजना है जो सीधे जनता में हिट करके कांग्रेस जीतना चाहती है इस चुनाव को।
देखिए मैडम, पहले तो हम ये बताना चाहेंगे कि कांग्रेस जो सबके न्याय की न्याय देने की एक बात जो कर रही है, वो ऐसे परिवारों के लिए जो आज जिस हालत में है, उनको रोटी की मतलब मेन होता है खाना। अगर पेट भर के खाना जनता को नहीं मिल रहा, हमारी प्रजा को नहीं मिल रहा है, तो वो सरकार हमें लगता है बैकफुट पे है। ये एक ऐतिहासिक फैसला होगा, ये मिनिमम इनकम वाला एक ऐतिहासिक फैसला होगा और ये अचानक रातों राता नहीं लिया गया है कि अंधेर गर्दी में नहीं लिया गया है कि जुमलेबाजी से लिया गया है कि हम अचानक रात ही रात कोई फैसला बड़ा ले लें।
हम्म हम्म
ये चार छः महीने का लगातार काम है।
हम्म
इसके लिए मीटिंग्स हुई हैं, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट सब बैठ के आपस में डिस्कशन हुआ है।
हम्म
विपरीत विचारधारा के होने के बावजूद भी सबने इसका Welcome करा है। सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि जिन परिवार में बारह हज़ार आय नहीं है वो गरीब परिवार हुआ, यानी कि सबको जीने का हक है।
जी। हम्म
तो इस परिवार इस नियम जो स्कीम है इसके तहत कोशिश ये की जाएगी हर परिवार को कम से कम बारह हज़ार मिनिमम इनकम उसकी हो।
हम्म
तो ये एक बड़ा फैसला होगा, इसको सैद्धांतिक रूप से लागू किया जाएगा। हमारी सरकार का ये मुख्य एजेंडा है कि जनता की जो परेशानियां हैं उसको दूर करी जाए और जनता जो लगातार पाँच साल से त्रस्त है, जुमलेबाजी से, उसको छलावे से जिस तरीके से परेशान करा गया है अपने झूठे वादों से, आज हम लोग जनता का भरोसा जीतना चाह रहे हैं और जनता को उस परेशानियों से निजात दिलाना चाह रहे हैं।
हम्म बिल्कुल। यहाँ पर कर्नल दया दुबे जी, क्या लगता है कि ये तो योजना लागू हो गई है, लेकिन क्या वजह है जो सभी कोई भी पार्टी आती है, चुनाव नजदीक है, सब अपने अपने वादे कर रहे हैं, लेकिन जब से ये मुद्दा उठाया है राहुल गांधी ने, बीजेपी के बड़े नेता से लेकर हर कोई इस विषय पर अपनी टिप्पणी कर रहे हैं, बार बार ये कह रहे हैं कि बिना किसी सोचे समझे इस योजना की बात कर रहे हैं, एक जुमलेबाजी कही जा रही है। क्यों, क्या वजह है, क्या मुद्दा है? जनता के बीच जाएंगे, वादा करेंगे, लेकिन इस मुद्दे को लेकर इतना इशू क्यों बनाया जा रहा है?
इशू नहीं है ये, जो भी मुद्दा इन्होंने उछाला है राहुल गांधी जी ने, ये इनका अपना विवेक है। अपने विवेक से इन्होंने कहा कि बहत्तर हजार रुपये प्रतिवर्ष ये अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे।
हम्म
करते समय उन्होंने उसका तरीका भी बताया था अपनी विधि में कि इसको अकाउंट को टॉपअप किया जाएगा, जिससे पच्चीस करोड़ लोगों को, परिवारों को डायरेक्ट लाभ होगा।
हम्म
मेरा मानना यह है कि अगले दिन ही उनकी ही पार्टी से सुरजेवाला जी ने कहा कि ये टॉपअप योजना नहीं है, बल्कि बहत्तर हजार ट्रांसफर होगा।
हम्म
जहां तक फिजिकल डेफिसिट की बात हम लोग करते हैं तो वो कहते हैं कि वो चिदम्बरम जी बताएंगे। ये चिदम्बरम जी का ही तो किया धरा है जिसके वजह से देश की इकोनॉमी रसातल में चली गई थी।
हम्म हम्म
ये कहते हैं कि हम हर एक को बहत्तर हजार रुपया देंगे। अरे उनको सपोर्ट, यदि कोई गरीब है उसको सपोर्ट दिया जाता है, फाइनेंशियल सपोर्ट, ना कि उनको पंगु बना करके और आप हर महीने ट्रांसफर करेंगे।
दुबे जी की
आप किस तरह की बात कर रहे हैं? आप जो बातें करके लेके समाज में उतर रहे हैं वो आप वायबल ही नहीं है आज के तारीख में।
हम्म
आप क्या चाहते हैं कि समाज के एक वर्ग को आप निकम्मा साबित करके ये कहना चाहते हैं कि टैक्स पेयर के मनी को सीधा सीधा उठा के ट्रांसफर कर दें, या मिनिमम सपोर्ट दे करके उनको कैपेबल बनाना चाहते हैं समाज के अंदर? This must be taken care into. आज तो वैसे भी आज इस भारतवर्ष के लिए गर्व का दिन है, आपको पता है ऑलरेडी क्यों ये गर्व का दिन है। डी आर डी ओ ने इतना बड़ा डिफेंस प्रोजेक्ट करके दिया है इस देश को।
इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे। नहीं दयाशंकर जी, इस, इस मुद्दे पर चर्चा करेंगे क्योंकि अगला मुद्दा इस पर रहेगा, लेकिन जी
नहीं, आप चर्चा उस पर नहीं करेंगे। यदि वन पॉइंट चर्चा है, चर्चा क्यों नहीं करेंगे आप?
सबसे पहले दुबे जी को बता दिए, डी आर डी
आपको इस पर भी चर्चा कर,
हाँ
ओ के लिए नेहरू
ठीक है,
बिल्कुल, इस पर आगे हम
जी को
फातिमा जी से बुलवा लीजिए।
चर्चा करेंगे, लेकिन
नेहरू जी को सम्मान
बोलिए फातिमा जी,
पहले मुद्दा ये है
मिलना चाहिए आज, आज
बोलिए।
जी
का दिन।
बिल्कुल बिल्कुल,
बिल्कुल, ये इस पर भी, इस मुद्दे पर भी हम आ, आगे बढ़कर चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले मुद्दा ये इस वजह से है कि क्या वजह हो रही है।
बोलिए बोलिए फातिमा जी बोलिए।
बीजेपी ने भी तमाम वादे किए, किसानों को भी खाते में पंद्रह लाख देने के लिए सबको खाते में बात की, लेकिन फिर अगर ऐसा ही था तो सबको मजबूत बनाना था। आज स्थिति ये नहीं होती कि विपक्ष के पास ये सवाल उठाने के लिए ये मुद्दा ही बनता कि रोजगार क्यों नहीं मिल रहा है, लोग परेशान क्यों है, किसान परेशान क्यों है, गरीब तबका परेशान क्यों है।
ये आज आज से आज से आज से पांच साल पहले यही सरकार और साठ सत्तर साल के बीचों में थोड़ा कुछ समय छोड़ दिया जाए तो इन्हीं की सरकार थी। गरीबी हटाओ का नारा इन्हीं के दादी ने दिया था।
हम्म
सवाल ये है कि यदि इनको हटाना होता सचमुच तो ये कर चुके होते, लेकिन ये तो कभी नियत रही ही नहीं है। इनको तो भ्रष्टाचार से और घोटालों से ही फुर्सत नहीं मिली। रॉबर्ट वाड्रा जैसे किसान की पूछिए ही मत। आज के तारीख में राजस्थान के सबसे बड़े किसान माने जाते हैं, जहाँ जिस जमीन पर पैर रखते हैं वही जमीन उनकी हो जाती है।
हम्म
प्रियंका जी घूम रही है uttar pradesh में, अब महासचिव हैं, वो रिजल्ट आपको दिख जाएगा सामने। अभी चुनाव चली शुरू हो चुका है, मतगणना भी हो जाएगी, देखिएगा मई में क्या रिजल्ट आता है। तो ये सब कहने की बात है, कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा है, ये बात जनता आज अच्छी तरह से समझ पा रही है। नरेंद्र भाई नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जो हमारी सरकार है उसने इंफ्रास्ट्रक्चर का एक ऐसा तंत्र तैयार किया है जिससे जनमानस के अंदर ये विश्वास बैठा है कि विकास के डगर पर या गरीबी उन्मूलन के तरफ यदि कोई ले जा सकता है तो वो सिर्फ भाई नरेंद्र मोदी की सरकार ही लेकर के जा सकती है।
हम्म
बाकी ये लोग फर्जी बातें करते हैं, सिर्फ फर्जी फर्जी फर्जी। इनको तो भ्रष्टाचार से फुर्सत नहीं है, कहीं भी चले जाइए हर चीज में भ्रष्टाचार, और जहां नहीं भ्रष्टाचार है उसकी चर्चा कर देते हैं।
जी
वो जाके सुप्रीम कोर्ट में इनका पक्ष फेल हो जाता है।
फातिमा जी, अब सवाल यही उठ रहा है, बिल्कुल फातिमा जी, यहाँ पर सवाल ये भी है जी,
सुप्रीम कोर्ट कहता है इसमें सब भ्रष्टाचार कुछ नहीं दिखता है।
देखिए मैं, मैं दुबे
यहाँ पर सवाल ये उठा रहे हैं
यदि यदि ये
जी को नहीं
कि गरीबी
बहत्तर हजार रुपया
खोल के नहीं
हटाओ नारा तो
देना चाहते हैं,
खोल के बोल लेने
बहुत पुराना था इंदिरा
बहत्तर हजार
दीजिए दुबे जी को।
गांधी के जमाने से,
रुपया ये देना चाहते हैं,
सबसे बड़ी बात यह है कि आज
आपके स...
बहत्तर हजार रुपया यदि ये देना चाहते हैं तो ये बताएं कि राहुल गांधी राहुल गांधी को कहां से इतना रुपया आ गया?
वो लोग बड़े साफ सुथरे बन रहे हैं जो खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हैं। मोदी जी कुछ अमीरों के प्रधानमंत्री बन गए हैं।
दो हज़ार चार में पचपन पचपन लाख के मालिक आदमी दो हज़ार चौदह आते आते वो वो व्यक्ति नौ करोड़ का मालिक है, और अगला चुनाव हो जाए तो हो सकता है नौ सौ करोड़ का मालिक हो जाएगा।
लगातार मोदी जी ने कॉर्पोरेट सेक्शन को लोन दे के बाहर भगा दिया है। जिस तरीके से उन्होंने हिंदुस्तान को दो टुकड़ों में बांट दिया है, एक तरफ कुछ अमीर, एक तरफ पूरी जनता।
ऐसे लोगों की बात मत करिए, ऐसे लोग समाज को गुमराह करते हैं।
आज जनता की हालत ये नहीं बताएंगे, ये तो आंकड़े बता रहे हैं, ये तो आंकड़े बता रहे हैं, ये अपने मुंह से अपनी तारीफ ही करेंगे।
आज हमारा देश प्रगति के पथ पर है। हमारी हमारी सरकार प्रगति के पथ पर है, काम करती है।
प्रगति का पद ये है कि आज ग्लोबल हंगर इंडेक्स में एक सौ चार पे है, ये प्रगति हो रही है।
हमारे कथनी और करनी में कोई फर्क नहीं।
आज जो है अर्थव्यवस्था की हालत सबसे जर्जर हिंदुस्तान की है, ये प्रगति हो रही है। हमारे क्या किसान रोज आंदोलन कर रहे हैं, ये प्रगति हो रही है, और उन पर लाठीचार्ज, ये प्रगति हो रही है।
कौन किसान कर रहा है?
हमारे क्या हमारे क्या महिलाओं पे शोषण हो रहा है, लगातार रेप हो रहे हैं, ये प्रगति हो रही है।
किस किसान को आपने देखा है आज तक करते हुए? किस कि, किस किसान को आपने देख लिया आंदोलन करते हुए?
हमारे क्या बेरोजगारी के आंकड़े लगातार बढ़ रहे,
कोई जगह तो बताइए जहां आंदोलन हो रहा है।
जी
पैंतालीस साल में बेरोजगारी बेरोजगारी के आंकड़े बढ़ रहे, ये प्रगति हो रही है।
आज के तारीख में कहां आंदोलन हो रहा है? कौन किस आंदोलन की बात करती है?
बिल्कुल
आज प्रगति सबसे ज्यादा इनकी सरकार इसलिए कर रही है क्योंकि इसने कुछ नहीं करा, ये इसलिए
आंदोलन है तो प्रियंका जी का आंदोलन है।
बिल्कुल। फातिमा जी, क्या लग रहा है आप कांग्रेस फिर से वही अपने पुराने, बिल्कुल ठीक है ठीक है
दूसरों पर इल्जाम लगा के पांच साल लगातार ये जन, जनता के बीच जाते रहे। इन्हीं ने सिर्फ जुमलेबाजी करी है और दूसरों को इल्जाम लगाते हैं, जिस तरीके से कोसते हैं कांग्रेस को ही लगातार नींद नहीं आती इनको, अगर कांग्रेस को ना कहें तो।
जी। फातिमा जी मेरी बात सुनिए।
कांग्रेस ने पूरा देश आजाद कराया है, कांग्रेस ने ही देश खड़ा करा, इनको पता होना चाहिए।
हम्म
यदि कांग्रेस ने आजाद कराया था तो मंगल पांडे क्या किए, चंद्रशेखर आजाद क्या किए, शहीद भगत सिंह क्या किए?
इन पांच सालों में कोई चमत्कार नहीं हुआ है, सब कांग्रेस की योजना है, सब कांग्रेस की योजनाओं को ही इन्हीं ने फीते काटे और योजनाओं को लागू करा है।
नेहरू की खानदान में कोई भी ऐसा व्यक्ति था जो इस देश के लिए शहीद हुआ है?
ठीक है दयाशंकर जी, एक
नेहरू की खानदान में कोई है
आज जितनी
मिनट एक मिनट
जिसको कह सके कि ये
योजनाएं हैं सब
मुझे सवाल करने
शहीद
कांग्रेस की, ये
दीजिए,
हुआ है?
अपना
आप देश को
एक मिनट मुझे सवाल करने
अपना नाम कर रहे हैं, सिर्फ
आजाद कराई है, शर्म आनी चाहिए
दीजिए,
कुछ भी नहीं करा है, कुछ भी नहीं करा है।
कांग्रेस पार्टी को इस तरह की बात करते हुए, शर्म आनी चाहिए।
शर्म तो इन्हें आना चाहिए, शर्म तो इधर आना चाहिए बीजेपी को।
जो कांग्रेस पार्टी अब देश की आजादी का श्रेय ले रही है।
अपना नाम, अपना नाम डी आर डी ओ,
अरे आपने तो देश के टुकड़े टुकड़े कर दिए,
एक सेकंड, एक मिनट एक मिनट,
डी आर डी ओ किसने करा था इनको नहीं पता।
हिंदुस्तान को अलग कर दिया, हिंदुस्तान से पाकिस्तान बना के रख दिया आपने।
आज प्रधानमंत्री जी अपने सेहरा बांध रहे हैं, अपने सर सेहरा बांध के उसका भी श्रेय ले जा रहे हैं। इनको ये नहीं पता किसने डी आर डी ओ दो हज़ार बारह में हुआ था, लेकिन वो अपने सर श्रेय ले जा रहे हैं।
ठीक है फातिमा जी, लेकिन मेरा सवाल ये है, हाँ ठीक है, लेकिन ठीक है, लेकिन फातिमा जी मेरा सवाल सुन लीजिए, एक मिनट मेरा सवाल सुन लीजिए।
तो ये इनका एक इतिहास है, ये सिर्फ जुमलेबाजी।
मेरा मेरा कहने का मतलब ये है, क्या कांग्रेस फिर उसी राह पर चल रही है जहां पर इंदिरा गांधी चल रही थी, गांधी जी चल रहे थे, जिनकी एक कोशिश थी कि पावर टू पीपल यानी कि एक ग्रा, ग्राम स्वराज को पूरा करना, क्या इसी स्ट्रेटेजी पर अब कांग्रेस फिर से वापस लौट रही है?
मैडम, कांग्रेस विचारधारा की पार्टी है, कांग्रेस किसी एक व्यक्ति विशेष की पार्टी नहीं, पूरी कांग्रेस पार्टी एक विचारधारा से बनी है। वो अपना इतिहास उसका यही है कि वो लोगों के लिए काम करे, लोगों के लिए जिए, देश हित के लिए काम करे। आज जिस तरीके से मोदी जी ने हिंदुस्तान को दो दो टुकड़ों में बांट दिया, एक तरफ कॉर्पोरेट सेक्शन, एक तरफ जनता, कुछ अपने भाइयों को खुश करने के चक्कर में सबको भगा दिया पैसा दे दे के, तो उनको वापस भी नहीं लाया जा रहा। जिस तरीके से मोदी जी ने देश को बर्बाद करा है, कांग्रेस जनता के बीच जाएगी और जनता का भरोसा जीतेगी। आज जितना लोन इन अमीरजादों का इन्होंने माफ करा है, उतना किसानों का अगर माफ कर दे तो उससे कहीं कम है उनका, लेकिन उनका लोन नहीं माफ कर पा रहे। ये सिर्फ लगातार हवाई बातें, सिर्फ जुमलेबाजी कि हम ये कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं, दूसरे की योजनाओं पे अपने फीते काटना। शर्म तो ये आ रही चाहिए कि हर योजना पे अपनी जो है मोहर लगा रहे हैं। हर जितने भी इवेंट देख ली, इवेंट बना के रख दिया पूरे देश को। अगर कोई योजना होती है उसके इवेंट, इतना पैसा बर्बाद हो रहा है, लेकिन आम जनता के लिए इनके पास कुछ नहीं है। आम जनता के पास सिर्फ उनको लाठी मिलती है या फिर जुमलेबाजी।
जी।
तो जाहिर है इंदिरा गांधी और नेहरू जी और गांधी जी के ही पदचिन्हों पे चल के कांग्रेस आज आगे बढ़ रही है।
जी दयाशंकर जी, यही प्रॉब्लम है, यही सवाल उठ रहा है बार बार कि बीजेपी ऐसे तो किसी मुद्दे को इतना नहीं उठाती है, लेकिन ये मुद्दा आया उसके बाद बीजेपी इतना क्यों बौखला गई है, क्यों बार बार ये कह रही है कि कैसे पूरा करेगी?
मुझे लगता है कि जो जो
क्योंकि गरीबों की बात तो आप भी करते हैं, विकास की बात आप भी करते हैं कि जन जन तक यहाँ पर हमारे विकास की योजना पहुंच रही है, और अगर इससे कुछ फायदा हो रहा है और विकास आगे बढ़ेगा, गरीब लोगों को कुछ फायदा होगा, वो आगे बढ़ पाएंगे, तो इसमें दिक्कत क्या है? और अभी तो ये लागू भी नहीं हुई है, अभी तो चुनाव का सिर्फ ये मुद्दा उन्होंने उठाया है कि हम हमारी सरकार आती तो हम ऐसा करेंगे।
मु, मुश्किल तो ये है कि ना ही ये मुद्दा है और ना ही इसको होना है। ये तो एक छलावा है जिसकी छलांग लगा करके इसको समाज में तैरने के लिए छोड़ दिया गया है। मेरा कहना कुछ और है। ये कहते हैं, अभी कह रही थी कांग्रेस की प्रवक्ता कि देश को आजाद कराया है। इतना बढ़िया आजाद कराया कि जब देश आजाद हुआ तो उसके दो टुकड़े हो गए, एक पाकिस्तान और एक हिंदुस्तान, जो आज तक हम भोग रहे हैं।
अब जिनका आजादी में रोल ही नहीं है वो अगर ये बात भी करें तो शर्म की बात है।
इनके यहां से राहुल की दादी ने और करा क्या, दूसरे के देश में घुस करके राजनीति करी।
इन्होंने आजादी में मुखबिरी करी है, माफीनामे पेश करें।
मेरा कहना क्या है कि ये झूठ मूठ का करते हैं, ये तो खुद ही भ्रष्टाचार में इतने लिप्त हैं कि इनके पास यदि ये पैसा आ जाएगा तो मैं आपको बताऊं, इन्हीं के राजीव गांधी ने कहा था कि जो एक रुपया चलता है वो जमीन पर पहुंचता ही नहीं है। ये बहत्तर हजार की योजना कर देंगे, गलती से कभी, जो कि संभव तो अब दिखता नहीं, गलती से कभी इनकी सरकार बनी तो ये पूरा का पूरा पैसा रास्ते में ही पी जाएंगे। इस तरह के ये लोग हैं, भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे हुए लोग हैं।
अब दुबे जी को पता होना चाहिए जनता बहुत समझदार है, वो समझदार है, वो इसका निर्णय खुद देगी।
ये ये भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे हुए लोग हैं।
तेईस मई भाजपा गई, जनता खुद निर्णय लेगी, फैसला लेगी।
इनका खुद का, इनकी खुद के अध्यक्ष आज जमानत में है। ये औरों को तो खाते ही खाते हैं, अपनी बिल्डिंग तक खा गए, नेशनल हेराल्ड अखबार को खा गए, उसको इन्होंने घर में ही लेकर के मीटिंग बैठाई और उसी कमेटी से पूरा पैसा ट्रांसफर कर लिए।
इनके अपना, इनके अपने पी एम और सी एम जो है कितने मुकदमों में लिप्त है वो बताएं, इनके जितने मंत्री हैं उनका बताएं। ये रेपिस्ट को भी तो एफ I R नहीं करने देते हैं।
आज इंदिरा गांधी के बाद सोनिया गांधी जी आज खुद जमानत पर है, खुद राहुल गांधी जमानत पर है, प्रियंका के वाड्रा जो है
इनके कौन कौन से नेता जमानत पे हैं ये बता दें जरा। इनके नरेंद्र
क्या मुद्दा
वो खुद
मोदी जी,
भटक रहा है? नहीं नहीं नहीं
I D के सिलसिले में है।
इनके योगी जी, सबके ऊपर इतने मुकदमे हैं।
ये पूरा का पूरा इटली परिवार जो है, ये पूरा का पूरा जो परिवार है, इस वक्त धोखेधड़ी, जाल, भ्रष्टाचार, लूट, ऐसी ऐसी बीमारियां हैं जिसको जड़ से
दरअसल इनके पास कहने के लिए कुछ नहीं है। इनकी बातें इनकी बातें दूसरों पे व्यक्तिगत इल्जाम लगाने भर की।
दयाशंकर जी, यही तो मुद्दा हो रहा है।
आदरणीय मोदी जी खत्म कर रहे हैं, उन बीमारियों के बीच में ये फंसा पड़ा है।
दयाशंकर जी, यही तो बात हो रही है। यहाँ पर कांग्रेस यही कह रही है कि
मुझे तो हंसी आ रही है
यही तो है।
अमीरों को फायदा उठाया, जिन
मैडम, ये जो
आप एक एक
लाखों रुपए की
खुद
कांग्रेस को
आप बात कर रहे हैं,
भ्रष्टाचार और
कहिए कि मोदी
ठीक है, जिन
हत्या और ऐसे
के ऊपर भ्रष्टाचार का एक
लाखों रुपए की बात कर रहे हैं उसे
मुकदमों में लिप्त है वो बातें
आरोप सिद्ध
अमीरों को फायदा
हंसी
करके दिखाए, एक आरोप मोदी जी के ऊपर सिद्ध करवा दीजिए तो मेरा हैट्स ऑफ होगा इनको।
हुआ है। नीरव मोदी वहां जाके बैठा, जब मामला सामने आया तो अब उसे गिरफ्तार किया गया, माल्या को फायदा आपने पहुंचाया। यही तो कांग्रेस आरोप लगा रही है कि अमीरों की सोच रही है बीजेपी, लेकिन गरीबों की नहीं सोची। और अगर गरीबों की सोचती है तो यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीधे तौर पर तमाम तरीके के इसमें खामियां गिनाई जा रही है।
नीरव मोदी नीरव मोदी नीरव मोदी जिसको इन्होंने जिन्होंने नीरव मोदी जिसको आलिंगन करके इन्होंने इतने सारे रुपए बिना किसी टर्म्स कंडीशन के लिए लोन दिए, मैडम उसको हम ला रहे हैं शीघ्र, हो सकता है इसी हफ्ते में।
नीरव मोदी जी यही बात देख लीजिए, मोदी जी लाई रहे, जब से लाई रहे बस।
और उसके घर की कुर्की आपको लेटेस्ट उसकी कुर्की बताता हूं मैं आपको कि चौवन पॉइंट चौरासी यानी एट फोर करोड़ का सिर्फ वो आदमी घर में पेंटिंग कलेक्शन रखा था, उसको तो नीलाम करके I T डिपार्टमेंट ने ले लिया।
ये सब मत बताइए क्योंकि चुनाव नजदीक है तभी उसको भी लाया गया।
मैं आपको फैक्चुअल बताऊंगा, क्यों नहीं बताएंगे।
जिन लोगों को भाई कहा जाता, मेहुल भाई, नीरव मोदी भाई, इनके सब भाई हैं।
हमारी सरकार जो है भ्रष्टाचारियों को गले से पकड़ करके इनको छोड़ने के लिए बिल्कुल बिल्कुल छोड़ने को हम तैयार नहीं है।
जितने भ्रष्टाचारी वो सब इनके भाई, जितने भ्रष्टाचारी वो सब बीजेपी के भाई।
ये सब के सब सिकचे में आएंगे, कोई बचेगा नहीं। माल्या भी त्राई त्राई कर रहे हैं कि जितना मैंने लोन नहीं लिया उतना तो इन लोगों ने मेरे से कुर्की करके ले लिया।
फातिमा जी, हम्म
ये क्यों नहीं किए?
अरे टॉप से बॉटम से लेके बॉटम से लेके टॉप तक सब लिप्त हैं, सब लिप्त हैं, बॉटम से लेके
ये काम इनका काम था, ये हमारा काम नहीं था। ये सबको मिल करके लोन दिए और फिर कहते हैं कि
जी,
टॉप तक।
हमारे रिजीम में भागे, हमारे रिजीम में
तो ये बात क्या करेंगे,
एक
भागे, तो हम इनको
ये इनके भाई
एक कर बोलिए तो ऐसे
लेके
हैं सारे जो
समझ में भी आएगा,
आ रहे हैं,
भगा दिए गए।
ऐसे तो कुछ समझ में भी नहीं आएगा अगर आप दोनों एक साथ बोलेंगे तो।
इनको हम लेके आ रहे हैं।
फातिमा जी, एक सवाल ये भी है मेरा कि यहाँ पर ठीक है आपने ये ठीक है आ, ये भी मेरा एक सवाल है कि ठीक है ये योजना अपनी आपने सोच समझकर इसको लागू करने की बात कही है, लेकिन यह सवाल ये भी उठ रहा है जिस रोजगार की आप बात कर रहे हैं, जैसा कि आपने मनरेगा की योजना आपकी सरकार में आई थी, उसके बाद फूड फॉर ऑल की योजना आई थी, तो क्या ऐसी कोई ये ऐसा कुछ योजना होती जिससे सीधे रोजगार मिलता, भटकना नहीं पड़ता?
ये तो मुझे लगता है आज रफत जी को सलाह दे दीजिए।
क्योंकि ये एक योजना ऐसी जिसके प्रोसेस पर तमाम सवाल उठ रहे हैं और ऐसे में कैसे उन तक पहुंचेगी ये भी उठ रहा है, तो ऐसे में ये प्रोसेस होनी चाहिए जिसका सवाल आप ही उठा रहे हैं कि रोजगार नहीं है, लोग परेशान है, युवा परेशान है, किसान परेशान।
अब आपको मैडम थोड़ा बता दें इसके बारे में। मैडम हम ये बताना चाह रहे हैं, अभी दुबे जी कह रहे थे निकम्मे, हमारे पूरे सोसाइटी, हमारे पूरे देश को निकम्मा निकम्मा कोई नहीं, यहाँ हर कोई काम कर रहा है, बस आमदनी की बात है। अगर किसी की आमदनी कम है तो उसको उसके बराबर जीने का अधिकार होना चाहिए, उसको इतना कम से कम हो उसकी मिनिमम आय कि वो आसानी से जी सके, सबको जीने का अधिकार है। तो अगर किसी की छः हज़ार है तो उसकी बारह होने चाहिए, अगर किसी की आठ है तो भी बारह होना चाहिए, अगर किसी की नौ है तो भी बारह होना चाहिए। ऐसा कोई निकम्मा नहीं, हर कोई काम की जद्दोजहद में है। जब उसको रोजगार ही नहीं मिलेगा तो काम कैसे करेगा? सबसे बड़ी बात, आज रोजगार की स्थिति क्या है, पैंतालीस सालों में जो आंकड़ा कह रहा है, हम नहीं कह रहे, जो आंकड़े कह रहे हैं वो सबसे ज्यादा गिरी गिरी स्तर में हमारे क्या बेरोजगारी है इस टाइम, उसका जो रैंक है। तो आंकड़े छुपा दिए जाएंगे लेकिन छुप नहीं सकते। तो पहली बात ये, हर कोई काम करना चाह रहा है तो उसको कम से कम जीने का अधिकार।
ये आंकड़ों की ही बाजीगरी करते हैं, सुनिए, आंकड़ों की ही बाजीगरी ये करते रहेंगे।
अब आप चुप रहिए, अब हम बात कर रहे हैं, अब आप दुबे जी से कहिए पहले हम अपनी बात पूरी कर लें। आज जो हालात
नहीं, कितना देर में पूरी करेंगे? क्या ये पूरा डिबेट एक ही आदमी एड्रेस
नहीं, तो आप अभी
दुबे जी आप एक
करेगा क्या?
अभी आप मैम कह रही थी कि नहीं बात
एक कर बोलिए।
बोलिए, आप बोलिए,
जी
करें तो हम बात कर रहे हैं। तो इसलिए इस ये ये स्कीम इसलिए लाई गई कि सबको न्याय दी जाए, सबको बराबरी का दर्जा दिया जाए, तो
बोलिए, नहीं बोलेंगे हम।
हम्म
ये स्कीम इसलिए दी गई है। तो इसलिए बराबरी का दर्जा भी, क्योंकि आज जो जितनी जनता हमारे क्या परेशान है शायद कोई नहीं, कुछ एक कुछ परसेंट कॉर्पोरेट को अगर आप खुश कर रहे हैं तो उससे पूरी देश नहीं चल रहा है। तो ये ज़रूरी है कि आज हमें अस्सी परसेंट हमारी जनता जो परेशान है उसको ज़रूर देखना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल दुबे जी, ये भी सवाल है, Raghuram Rajan ने कहा है कि जी डी पी बढ़ता कैसे, पहले ये जो सवाल उठा रहे हैं आपकी जी डी पी कैसे बढ़ेगी, कितना नुकसान होगा, एक्स्ट्रा बजट बढ़ जाएगा, बहुत मुश्किल है इस योजना को बिना सोचे समझे जो लागू किया गया गया। इसमें अगर रघुराम रघुराजन की बात करें तो उन्होंने कहा कि जी डी पी कैसे बढ़ता है, डेवलपमेंट बढ़ेगा, आर्थिक संपन्नता बढ़ेगी, रोजगार बढ़ेगा, उसी से बढ़ेगा ना। लेकिन दिक्कत तो ये है कि यही चीज का घाटा, विश्व असमानता की अगर बात करें, रिकॉर्ड की अगर बात करें तो भारत पाकिस्तान से भी पिछड़ा हुआ है, ये तो हालात हैं, तो फिर क्या कहेंगे?
कर्म विहीन आदमी जीवन में कुछ नहीं करता, ये आप भी जानती हैं। जो कर्म करता है उसी का भाग्य भी साथ देता है। God help those who help themselves, ये बड़ा क्लियर है। आप ये समझिए कि आप क्यों कहते हैं कि डायरेक्ट हम किसी को अनुपंखा की तरह से डाल देंगे। हमने भी किसानों की मदद करने की बात करी छह हजार रुपए की, लेकिन हमने कहा कि आप किसानी के लिए, खाद के लिए, सिंचाई के लिए, नहीं नहीं, हमने हमने उसको डिफाइन किया, हमने उसको, हमको एक ही चीज कहना है इसमें कि किसी को आप समाज में पंगु न बनाइए।
पर आपके सर्वे में भी था, लेकिन आपने लागू नहीं किया। दो हज़ार अठारह के बी जे पी के सर्वे में था कि वो लागू करेगी, लेकिन ये बात अलग है कि कांग्रेस आगे हो गई।
यदि पैसा आप देते हैं टैक्स पेयर का तो उसको बताइए कि आपको किस लिए हम पैसा दे रहे हैं। हमारी सरकार ने यदि किसानों के लिए कुछ किया तो वो कहा कि ये आपके खाद के लिए है, ये आपके पानी के लिए है, ताकि आपके लिए सपोर्ट हो जाए, फाइनेंशियल सपोर्ट, ताकि देश के उत्पादन करे, देश का विकास हो, देश की प्रगति हो। अकाउंट में बहत्तर हजार पहले तो आप सरकार में आने नहीं जा रहे हैं और छलावा कर रहे हैं पूरी जनता के साथ कि मैं बहत्तर हजार रुपया डाल दूंगे।
पंद्रह लाख छलावा नहीं था,
बहत्तर हजार कहां से डालेंगे? हाँ, डाल तो सकते हैं। एक चीज कर सकता हूं मैं, एक भरोसा मैं इन पर कर सकता हूं, यदि पवन बंसल के घरवाली अटैची ये अपना जो इनका पचपन लाख था दो हज़ार चार में, वो चौदह में नौ करोड़ हो गया है, उसको सरेंडर कर दें, नेशनल हेराल्ड वाली ला करके पैसे दे दें, चिदम्बरम के कृति से कहवा करके पैसे वापस करा दें, ये यदि सब पैसे आ जाएंगे तो कुछ पेमेंट हो सकता है।
खैर ये पूरा मामला भ्रष्टाचार पर आ, आ जाता है और बी जे पी कांग्रेस पर आरोप लगाती है, कांग्रेस बी जे पी, लेकिन ये बात
ये सीधा सीधा इनका,
दरअसल
तो है
ये
बौखला
बिल्कुल कि यहाँ पर
भ्रष्टाचार में
बौखलाहट है, ये
कांग्रेस इस मुद्दे को लेकर
आकंठ डूबी
बौखलाहट है इनको क्या।
आई है तो बौखलाहट तो दिख रही है।
हुई।
बहरहाल आप दोनों बने रहिए मेरे साथ, रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन हाजिर हो रहे हैं।